नौशाद जी हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया पहले तो मुझे बताईए कि इंडिया को आज अब कैप दिया गया सरफरास को उसने कैप लिया उसके हाथ कपकप आ रहे थे उस टेस्स मैच के पहले वो भाग के फिर गया आपके पास आपने वो कैप लिया फूट फूट के रोए वो मॉमेंट सब ने देखा और हम सब को इतना टच करा हूँ समय आपने एक लाइन बोली थी वो की सूरज अपना समय लेता है निकलने में वो लाइन एक बार पहले तो दोर आएंगे हमारे लिए नहीं कुछ लोग जो महनत करते हैं और उसके साथ साथ में बहुत जल्दी एक्स्पेक्टेशन रखते हैं उनके लिए शेर था क्योंकि वो ऐसा था कि आका शुपड़ा जी ने कहा था कि आप लेट हो गए हैं शायद आपको चांस लेट मिला है तो फिर यह मैंने कहा था रात को वक्त चाहिए गुजरने के लिए सूरज मेरी मर्जी से नहीं निकलने वाला तो जो बलते हैं कि सवेरा होता है लेकिन वो अपने समय पर होता है हमारे सोचने से नहीं होगा हमारा काम है कि रात को बरदाश करना रात को बरदाश करना क्या कितनी सुन्दर बात बोली आपने आपने अलसो बहुत सुन्दर जाकेट पहनी हुई थी मैंने उस दिन देखा कि जब फाइनली सरफराज जब जा रहे थी अंदर अपना कैप लेकिया अनुल कुम्लेनर ने दिया आपने एक जाकेट पहना था उसके बीचे लिखा हुआ था cricket is gentleman's game, gentleman की ऊपर line लगा हुआ था और फिर लिखा था it is everyone's game, वो जाकेट के बारे में मैं बताएंगे क्या कहानी है उसकी कि नहीं देखिया हम लोग मैं क्रिकेट खेलता था पहले मैं मुंबई रंजी ट्रोफी प्रॉबविल्स में था 21 खिलाडी होते नो जो संभावित खिलाडी होते उसमें था मैं तो सचीन समीर दीगे और सभी लोग थे उस वक्वीनोत काम लियोगर है उसमें सब थे उसके बा लाग रही थी और काम भी बहुत आई और यह ऐसा है कि इसमें बहुत टाइम देना पड़ता है सुबह शाम दोनों टाइम ज्यादा मैच खेलनी पड़ती बहुत सारी चीज़े तो फिर मैंने सरफरास से अपना देखना शुरू किया और बहुत सारी चीज़े छोड़ा बह इस तरीके से था और मतलब कभी भी वह पैशन जो है वह जूरूर कम नहीं हुआ चाहे वह सलेक्ट हो नहीं हो काम अपना करते रहे बस अब लोग पर आपने वह जैकेट वाली कहानी मुझे नहीं बताई मुझे बताई है वह जैकेट कहां से आई और क्या मैसेज देना चाहते है आप लोगों को उस जैकेट से जी जी नहीं मैंने यह सर्फरास का कॉंट्रेक्ट प्यूमा से तो प्यूमा के शोरूम से थोड़ी बहुत शॉपिंग हो जाती है तो मैं जा रहा था एशिया कब देखने के लिए मुशीर के मैस थी अंडर-19 तो दुबाई तो उसने कहा क कि अब वो मेरी बात हुई है प्यूमा वालोस से आप जाके थोड़ा शॉपिंग कर लीजिए और वहां दुबाई में थंडा भी होगा थंडी होगी थोड़ी तो मुझे यह जैकेट पसंद आई क्यूंकि उसमें क्रिकेट की एक लाइन लिखी थी उसमें रिखा था क्रिक कि एक करने रहे गया गें जो महिनत करेंगे उसी का उसका हो जाएगा यह किचिन तक पहुच गया यह आपने अच्छी बात बोली यह सही है पर मैंने सुना कि आप पहले मैच देखने जाही नहीं रहे थे फिर बड़ी आपको किसी ने मनाया उसकी क्या कहानी है नहीं मेरी तब्यत थोड़ा ठीक नहीं है क्या पता कि अभी भी में इतना अच्छी नहीं कफ जमा हुआ चाती में अभी डॉक्टर आयती जो हमारे फैमिली डॉक्टर इंजिक्शन दा और दवा देकी गए सर्दी होगी थोड़ी सी तो मैं सुरिया का मेसेज आया था कि सरफास का दोस्त है मुशीर को भी बड़ा प्यार करता है मुझे भी बहुत रिस्पेक्ट देता है तो बोला सर आप मैज देखने जा रहे हो क्या तो मैंने बोला नहीं सुरिया मेरी तब्य ठीक नहीं है और मैं जाके अननेसरी प्रेशर नहीं देना चाहता अगर उसको चा तो थोड़ी देर के बाद फिर सुरिया ने मैसेज किया कि नहीं सर ठीक है आपके इमोशन तो अपनी जगह पे लेकिन मुझे लगता है कि आपको जाना चाहिए क्योंकि लाइफ में वाइफ में रहेगा आपके ऐसा टाइम कभी नहीं आएगा उसके बाद वह बहुत खेले लेकिन यह मोमेंट नहीं मिलेगा आपको मुझे लगता है जाना चाहिए मैंने भी अपने माम घरवालों को लेके गया था तो मैंने फिर सोचा ता मेरी वाइफ को भी लेके जाओंगा लेकिन टिकेट मिला नहीं मुझे एक ही टिकेट राज़कोट के फ्लाइट तो आपको काप दे रहे थे, काप पर नंबर लिखा हुगा था, 311. और उन्होंने कहा कि आपसे पहले सरफराज, सर्फु, आपसे पहले सिर्फ तीन सो दस लोगों को इस पुजिशिन में खेलने का मौका मेला है और उन्होंने अपना हाथ पढ़ाया सरफराज से हांड़ेक करने के ल क्या मीनिंग है इंडिया के लिए खेलने का इतनी लॉंग स्ट्रॉगल के बाद आपने बताया हो छे साल से आप ने इस अपना देखा जब सर्फराज सिफ छे साल का था नहीं मैं करना के कि शिद्द के साथ उसमें लगे वे थे हम लोग और अपना घर मेरा घर के बाहर एक पीछे क्रिकेट की तो वो कौन सा एक शेर यादा रहे कि किसने सोचा था अपने घर ऐसे भी मनजर होंगे घर अपना मैदान बना कर घर से हम बेगर होंगे और ये मिट्ट कि शिद्धी बहुत है सर पर करज नहीं रखती जो इन पर महनत करते हैं ताज उनी के सर होंगे क्या बात आज नहीं तो कल होंगे तो वह यह एक सोच रहा था कि मेहनत तो किये हैं तो इसमें बीच में एक शेर और याद आया था मैंने पढ़ा भी था कि जो मेरा ख़ाब है आखों का हिस्सा क्यों होता दिये हम भी जलाते हैं मुझला क्यों नहीं होता है तो यह इस तरीके की सोच भी आई थी कभी के कियो नहीं हो रहा है सुबेरा क्यों हमारे को चांस मिल रहा है लेकिन जैसे मैंने वो कहा ना के सूरज अपने समय पे निकलेगा और वो निकला पंदरा तारिक की सुबा निकला आड़ बच कर चालिस मिठ पे जब वो सरफस को समझ दो कि मैं अपना ही सपना उससे जी रहा था अपना सपना तो आप जी रहे थे और सूरज आपने सही का निकला और क्या चमका और आगे भी ऐसे ही चमकते रहे उसके सितारे उसका सारा कैलिबर हम तो यही चाहेंगे पर अब मैच की तरफ जरा जाते हैं उस दिन सरफराज बहुत ही बढ़िया पारी खेल रहा था, सबको लगा कि आज तो डेब्यू में सौरन बनेंगे, जिस तरह से खेल रहा है, लेकिन कैसे इद्दम रन आउट हो गया, हम सब वो, हमने स्टेडियम बे सुना इद्दम साइलेंस हो गया था, हम सब जो घर पे बैठ के देख रहे थ वो बैठा हुआ था, उसकी शकल दिखा रहे थे, रो इचर्मा ने गुस्टे में अपनी कैप ठेकी, इतनी इमोशन चल रहे थे, आपके मन में क्या था, आपने क्या बोला बाद में उसके? नहीं देखिए, बैटिंग जीस दब से कर रहा था, उमीद तो थी, लेकिन रन आउट होना, रन बनना, या कभी कैच छोड़ जाना, ये पार्ट और पार्सल अब गेम है, तो इसमें ये हम नहीं कह सकते हैं, किसी ने जान बोच के किया, या गलती तो होती है, मिसंडरेशन से काम होता है, आउट होना, नहीं होना, हाना, और डायरेख खीड भी लग गई, तो इसमें उनकी कोई गलती नहीं है, हर कोई चाहता है कि मतला अपने पार्टनर को लेके चले, और टीम के बारे में ही सोचते हैं सब लोग. जी, मैंने एक इंटिव्यू में नौशादी सुना था कि सरफरा से पूछा गया कि अगर इंडिया के लिए कभी खेलने को नहीं मिलता, तो क्या करते? और उन्होंने का तो क्या करते? अबबू के साथ वापस जाके लोकल ट्रेन में ट्रैक पैंट्स डाल के लोगों को इनकी मेहनत करना, घर की खर्चे निकालना, कैसे संभाला आपने ये सब? अब आप अब आप अब आप अब लोग लोकल ट्रेन में बेजते ते लोकल लेकर जाते थे वह फैशन स्टीट करके जगा है बंबे में तो आजाद मैदन और क्रॉस मैदन के बीच में है तो वहां पर मैं अपना लगाया था एक दुकान लिया तरेंट पे तो वह जो ट्रै है तो क्रिकेट में रेलवे की कमाई से तो आप उतना परिसा नहीं होता है रेलवे में यूंकि इतने महंगें सामाने क्रिकेट के वह सब खर चे कैसे निकलेंगे तो जो काम मिला उससब करते था है जी जी नसाची मुझे लगता है आपकी कहानी क्यों दोने लोगों को जैसे बहुत सारे में इंडिया कहानी कुछे भॉक कर सकता है तो थी हमैड़ी होप है ऐसे सब्सक्राइब कर साल lubett तो तो भॉक्त सब्सक्राइब रृत कर रहे हैं अधिक कोई रिश्टेदारी में जाँ रहे हूं काई कोई शौक पूरा कर रहे ना बच्पन में जिनदिर बच्छों को और इस कितने कई ख़र अबंबे में इंडिया में इसके इसका कितने लोग क्लता है चोटे मोते लोग आंपने किसी मिलता है वो जजबा मिला है सबको क्योंकि अगर वो सर्फराज को नहीं होता तो शायद उनका भी दिल दूड़ता तो मेरे ख्याल से यह बहुत अच्छा काम हुआ है कि जो लोग सव सव सेंचुरी सेंचुरी मार रहे हैं कई-कई सव मार रहे हैं कितनी-कितनी विक्टे ले तो उनके लिए भी एक सपना एक रास्ता खुल गया है कि डोमेस्टी क्रिकेट का रिवार्ड मिले गम लेगा एक दिल जी पर नौशा जै जिनको ब्रेक मिल गया हो तो सारी अच्छी बाते करते हैं पर आम शूर इस पूरी जर्नी में इतने सालों की मॉमेंट्स रहे होंग कि अपनी ड्रीम के पीछे लगे रहो उसको छोड़ो नहीं तो है लेकिन कहने का मतलब दूसरा काम भी तो नहीं आता है क्या करेंगा बताइए इसके लबा क्या कर सकते थे और आज की तरीक के अंदर तो जॉब मिलना बड़ा मुश्किल है बच्चों को और जो काम अभी को कोई भी काम में अगर आईसा काम जिसमें आपका शौक भी पूरा हो रहा और वो काम भी हो जाए तो उससे अच्छा तो कोई काम हो ही नहीं सकता है और इसमें मुझे किसी को देनी नहीं थी कि बैट पकड़ने सिखाना है क्या कोई कोचिंग के लिए बेजना है इनके लिए डबल एडवांटेज था कि बाप और जोश दोनों मिल गया इनको तो मेरे खल से जादा हसान हो गया और फिल्ड और ऑफ दोनों हमारे साथ में थे और मैंने अपने कई साल कर्केट के नदर खर्च किये तो वो सब एक्सपरियंस में ने इनको शेर किया मैंने अपने करियर में यह किया तो वो उनको फाइदा पहुचेगा इसी तरीके से यह तो चलते रहता है ने तो सीड़ी है कि एक आएगा एक जाएगा जी मैंने रीसेंटली देखा कि आनन्त भाहिंद्रा मुझे पता निया आप उनको जानते है कि नी उन्होंने एक ट्वीट करके वो इतना टच हो गए सर फराज की कहानी से उन्होंने कहा है कि वो आपको एक थार गिफ्ट करना चाहते हैं, in fact उन्होंने कहा कि सिर्फ आपकी जितनी महनत गई है उसके लिए वो आपको एक थार गिफ्ट करना चाहते हैं, आपने देखा उनका ट्वीट? हाँ मुझे मेरे बेटे ने बताया जो पीछते वाले ने भी और कई मौले के लोग आये थे आपके आने से पहले उनोंने बताया कैसे सर ने ट्वीट किया है तो आपके जरीये मैं उनका बहुत-बहुत शुक्रिया आदा करना चाहता हूं कि उस लाएक उनोंने समझा और बहुत-बहुत शुक्रिया यह उनोंने ओफर किया उसके लिए जी जी नौशाजी जाते जाते अब तो सरफरास का डेब्यू भी हो गया है बहुत अच्छा खेल भी रहा है फ्यूचर में उसके लिए आप क्या होप रखते हैं क्या विशिज अपनी स्टाइल में कुछ बताएं शेरर्ज है कि मुझको इस उम्र में आराम नहीं करना है मेरे सपनों को नाकाम नहीं करना है मेरा रास्ता बड़ी दूर तलग जाता है पड़े कोई बस्ती फिर भी शाम नहीं करना है तैंक यू सो माच नौशाज जी हमसे बात करने के ल आपको बहुत बहुत गर्वोगा बहुत बहुत गर्वोगा बहुत बहुत कंग्राचुलेशन्स